नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए कॉर्न कबाब की रेसिपी लेकर आई हूँ। उसके लिए मैंने यहाँ चने की दाल ली है, जो भिगो दी थी मैंने दो तीन घंटे पहले। मूंग की दाल भी ली है और यहाँ पे कॉर्न का पेस्ट भी रखा हुआ है। ये सब चीज़ें अब हम चने की दाल पीस रहे हैं। थोड़ा पानी कम डालेंगे ताकि गीला ना होने पाए, इसलिए मूंग की दाल भी डाल रहे हैं। सब चीज़ें स्वाद बढ़ाएंगी। ये मूंग की दाल भी डाल देंगे और इन इसको भी इसके साथ इसका भी पेस्ट, बहुत बारीक पेस्ट हम इसका नहीं करेंगे, मतलब थोड़ा दरदरा रहे तो अच्छा लगेगा। अब ये हरी मिर्च और अदरक ये भी मैंने डाल दिया है इसमें। इसको हम थोड़ा सा पीस लेंगे, बहुत बारीक नहीं। ये देखिए आप, इस प्रकार से दरदरा रहेगा ये। इसको पीस चुकी हूँ मैं और निकाल रही हूँ। ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, पतला होगा तो बनाने में दिक्कत जाएगी। कॉर्न पेस्ट मिला दिया है मैंने इसमें, ये रखा हुआ है यहाँ इसके साथ, दालों के साथ। अब इसमें हम और दूसरे मसाले मिलाएंगे। थोड़ा सा बेसन मिलाया है मैंने, हरी मिर्च मिला रही हूँ, प्याज डाले हैं, हरी धनिया, हल्दी, मिर्च, सौंफ और ये थोड़ा दरदरा कूटा हुआ जो हम प्राय डालते हैं वो धनिया है खड़ा दरदरा कूटा हुआ, हींग,
क्या अजवाइन।
अजवाइन है। अब इन सबको हम मिला लेंगे अच्छे से, अच्छी इसकी बाइंडिंग अच्छी कर लेंगे। थोड़ा सा हाथ से करेंगे तो ठीक रहेगा। नमक अपने स्वाद के हिसाब से मिलाएंगे, जैसा हम खाते हैं। इसको अच्छे से एक जैसा बाइंडिंग कर लेंगे सब हाथ से मिला के, हाथ से ज़्यादा अच्छा होता है। ये देखिए, ये पेस्ट इसका तैयार हो गया है दालों का और मसालों का। अब इसके हम कबाब बनाएंगे। ऑयल मैंने गरम करने रख दिया था यहाँ पर, ये गरम हो चुका है। एक टेस्ट के लिए डाला है मैंने। ये देखिए, अब हम डाल रहे हैं इसमें।
बहुत ज़्यादा इसको सुनहरा होने तक हम तलेंगे, ज़्यादा काले नहीं करेंगे, अच्छे नहीं दिखते हैं काले। ये देखिए, थोड़ी आंच ज़्यादा तेज़ भी ना हो और बहुत कम भी ना हो, इस प्रकार हल्की आंच मीडियम मीडियम लो मीडियम लो पर हम इसको रखेंगे। ये देखिए, हमने तल लिया है, इस प्रकार इसका कलर हो गया है। ये देखिए, इसको मैंने निकाल रही हूँ। अब सभी कबाब बन चुके हैं, तले जा चुके हैं। ये इनका कलर इतना अच्छा बना है। ये देखिए, आप भी इसको ज़रूर बनाइए, मेरी तरह से बनाइए इस रेसिपी को और खाइए, बहुत अच्छी लगेगी। इस प्रकार आप, आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें।